Pizza, burger, pasta, chowmein, Maggi, kulcha, naan, chole bhature सभी को खाना अच्छा लगता है। या तो हम इसे घर पर बनाकर खाते हैं या फिर मार्केट में जाकर खाते हैं, रेस्टोरेंट्स में खाते हैं, ढाबों पर खाते हैं, बहुत टेस्टी लगता है हमें। तो रिजल्ट इसका ये होता है कि हमारा फैट बढ़ जाता है और जब फैट बढ़ता है ना तो रात को हम लोग सोच कर सोते हैं कि मॉर्निंग में उठेंगे और एक्सरसाइज करेंगे, पर ऐसा नहीं हो पाता। और रिजल्ट ये होता है कि हम मोटे हो जाते हैं और फ्रस्ट्रेशन हमें आने लगता है धीरे धीरे और हमारे कपड़े छोटे होने लगते हैं, हम मोटे हो जाते हैं और रोज़ हम सोचते हैं कि किस तरह का खाना खाया जाए, क्या हम नाश्ते में खाएं, क्या लंच में खाएं, डिनर में खाएं, कि हम अपना वेट घटा पाएं। आजकल की बिजी लाइफस्टाइल में सभी के पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं होता कि एक्सरसाइज कर पाएँ और अपनी डाइट को डाइट को रेगुलेट कर पाएँ। तो उसके लिए मैं आपके लिए एक बहुत अच्छी रेमेडी लेकर आई हूँ, बहुत अच्छा सैलड मैं आपके साथ शेयर करूँगी जिसको खाकर आप अपना वज़न मेंटेन तो कर ही सकते हैं और साथ ही रिड्यूस भी कर सकते हैं। तो ओवरऑल बहुत ही कंप्लीट मील है ये, क्योंकि प्रोटीन से रिच है ये, फाइबर है इसके अंदर, बहुत सारा मिनरल्स हैं, बहुत सारे विटामिन्स हैं, तो बहुत ही अच्छा है ये। फैट भी है इसके अंदर बहुत थोड़ा सा, तो आपके वेट मैनेजमेंट के लिए बहुत अच्छा है, साथ ही वेट रिडक्शन के लिए, फैट रिडक्शन के लिए भी बहुत अच्छा है। वेट मेंटेन तो आप कर ही पाएंगे इसको खाकर, साथ ही रिड्यूस भी कर पाएंगे अगर आप हल्की फुल्की साथ में एक्सरसाइज करते हैं तो। आप इसको ब्रेकफास्ट में खाइए, लंच में खाइए, डिनर में खाइए, कभी भी खा सकते हैं। वैसे तो देखिए यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर करूँ स्प्राउट सैलेड की रेसिपी, पर ये आम स्प्राउट सैलेड नहीं है। वो कैसे कि स्प्राउट खाना वैसे सभी को बोरिंग लगता है, स्प्राउट्स कैसे अपनी डाइट में इंक्लूड किया जाए तो ये बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, पर इससे हम सैलेड बनाकर खाएंगे। जिस तरह से मैं आपको दिखाने वाली हूँ, सिखाऊंगी आपको, तो उस तरीके से आपने शायद नहीं बनाया होगा। एक बार आप बनाकर ज़रूर देखिएगा, उसके बाद में आप बोलिएगा, क्योंकि अगर आपने एक बार इस सैलेड को इस तरह से बना लिया जिस तरह से मैं आपको दिखाऊंगी, तो यकीन मानिए स्प्राउट आप हमेशा खाते रहेंगे, होल लाइफ आप खाएंगे, अपनी डाइट में इंक्लूड कर पाएंगे। तो किस तरह से बनाना है इस सैलेड को, आइए शुरू करते हैं वीडियो। इसके लिए मैंने दो कप स्प्राउट्स लिए हैं, मूंग और चना दोनों को मिलाकर उसका स्प्राउट करके ले लिया है। इसकी रेसिपी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी कि घर में आप कैसे दोनों को स्प्राउट कर सकते हैं। इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक भी दे दूंगी। तो देखिए अब आपको लेनी है कढ़ाई, और जो खाने वाली चम्मच होती है नॉर्मल घर की चम्मच, उसी से ही नापकर मैंने यहाँ पर दो चम्मच घी ले लिया। घी हमारी डाइट के लिए बहुत ज़रूरी है, हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है, बोन्स की हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है, स्किन हेयर सभी के लिए बहुत ज़रूरी है। तो आपको घी लेना है, सिर्फ दो चम्मच लेना है। घी को अच्छे से गर्म करना है और उसमें डालना है आधी चम्मच ज़ीरा। जैसे ही हमारा ज़ीरा सिजल करेगा वैसे ही हम इसमें कटी हुई हरी मिर्च और कटा हुआ अदरक डालेंगे। अदरक भी फैट लॉस में, वेट लॉस में बहुत हेल्प करता है, ज़रूर ऐड करें, टेस्ट भी बढ़ेगा इससे, साथ ही फैट, फैट लॉस भी होगा। अब देखिए मैंने इसमें कटी हुई प्याज डाल दी। इस तरह से आप प्याज डाल दीजिए, प्याज से टेस्ट बढ़ेगा आपके सैलेड का। जो लोग प्याज नहीं खाते हैं वो स्किप भी कर सकते हैं, तो वो लोग इसमें प्याज की जगह पत्ता गोभी बारीक काट कर डाल दें, या तो ग्रेट करके डालें, कद्दूकस करके डालें, या फिर बहुत बारीक काट कर डालना है। और इसी तरह से मीडियम हाई फ्लेम पर आपको दो मिनट सौते करना है, बहुत ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं है।
और घी नहीं खाना चाहते हैं तो उसकी जगह आप दो चम्मच कोई भी ऑयल ले सकते हैं। बेस्ट रहेगा अगर आप ऑलिव ऑयल लेते हैं तो। देखिए, जैसे ही मैंने दो मिनट प्याज को भूना, मैंने इसमें दो कटे हुए टमाटर डाल दिए। अब टमाटर को भी हमें थोड़ा सा कुक करना है, बहुत ज़्यादा एकदम मशी करने की ज़रूरत नहीं है, पेस्ट बनाने की ज़रूरत नहीं है। बस अब इसमें आधी चम्मच नमक डालेंगे, मिक्स करेंगे और टमाटर को भी हल्का सा हम गला लेंगे, ढककर गलाएंगे। तो इस तरह से अगर आप सैलेड बनाएंगे ना और खाएंगे, आप इसको सैलेड भी बोल सकते हैं, कंप्लीट मील है ये, क्योंकि बहुत ही टेस्टी लगेगा जब भी आप इसको खाएंगे। तो ढककर टमाटर को भी मैंने दो मिनट कुक कर लिया मीडियम फ्लेम पर। दो मिनट के बाद में इस तरह से हल्का सा प्रेस कर देते हैं, क्योंकि अभी टमाटर पूरी तरीके से नहीं गला है, ना ही हमें गलाना है। तो इस पॉइंट पर अब हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे स्प्राउट्स। तो आप इसमें स्प्राउट्स डाल दिए, डाल दीजिए। और मैंने यहाँ पर मूंग और चना दोनों के स्प्राउट्स यूज़ किए हैं। आप चाहें तो और भी जो भी आप ग्रेन यूज़ करना चाहें, जो भी अनाज लेना चाहें आप अंकुरित, वो आप ले सकते हैं और इसमें आप शामिल कर सकते हैं। क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो कप लिए हैं, तो इससे फ़ायदा ये होगा कि पूरे दिन की आपकी मील रेडी हो जाएगी। मील जब आपकी रेडी रहेगी ना, फ्रिज में पड़ी रहेगी, तो आपको बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगी। जब भी आपको भूख लगेगी तो आप निकाल कर कभी भी खा सकते हैं। आप इसको एज इट इज़ भी खा सकते हैं, एज ए साइड डिश भी खा सकते हैं, एज ए सैलेड भी खा सकते हैं, साथ ही आप इसको सैंडविच के अंदर भी भरकर खा सकते हैं। आप इसको ब्राउन ब्रेड के बीच में रखकर खाइए या फिर रोटी के बीच में ना रोल करके आप खा सकते हैं। अगर आप रागी की रोटी पसंद करते हैं, रागी की रोटी ले लीजिए, ओट्स की रोटी के बीच में रखकर खा सकते हैं। तो बहुत ही हेल्दी रहेगा, आपका वेट भी कम होगा और आपको टेस्ट भी आएगा, तो आपको बोरियत नहीं होगी। दो मिनट के लिए मैंने इसको ढककर मीडियम फ्लेम पर कुक कर लिया। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर हमें ग्रेन को कुक नहीं करना है, हमने यहाँ पर इसको बॉईल करके यूज़ नहीं किया है। जो हमने चना और मूंग लिया है ना, हमने उसको कच्चा यूज़ किया है, वो इसलिए ताकि इसका जो न्यूट्रिशन है वो इंटैक्ट रहे। तो सिर्फ इसको दो मिनट मैंने मीडियम फ्लेम पर हल्का सा कुक किया। अब देखिए, आधी चम्मच मैंने इसमें चाट मसाला डाल दिया, साथ ही आधा नींबू का रस मैं निचोड़ कर डाल रही हूँ। बहुत अच्छा इससे पंच मिलेगा। चाट मसाला बहुत टेस्टी बना देगा इस सैलेड को। और नींबू हमने डाला है जो अगेन weightloss के लिए बहुत अच्छा है, आपकी बॉडी के जो टॉक्सिन्स है उसको फ्लश आउट करने के लिए बहुत अच्छा है, खाने के टेस्ट को बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा है। और लास्ट में मैंने इसमें खूब सारा कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया। अब बस ये हमारा सैलेड वैसे तो बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है, पर कहीं मत जाइए, अभी ये रेसिपी बाकी है। जी हाँ फ्रेंड्स, इनकम्प्लीट है। तो आप चाहें तो इसको ऐसे ही खा सकते हैं एज ए सैलेड। तो ये बेसिक स्प्राउट सैलेड है जो कि आपको अपने फ्रिज में बनाकर रखना है। ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर रखेंगे तो ये प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी कि आपका खाना रेडी नहीं है, आपकी मील रेडी नहीं है, आप कभी भी निकाल कर खा सकते हैं। क्योंकि देखिए, जब हमें भूख लगती है, खाना हमारा रेडी नहीं हो जा होता है, तो क्या होता है, हम टेम्प्ट होते हैं थोड़ा सा बैड फूड खाने की तरफ, यानी कि हमने ब्रेड खा ली, हमने कुछ और खा लिया, थोड़ी सी मठरी खा ली, लड्डू खा लिए, या फिर कोई बर्गर खा लिया, पिज़्ज़ा खा लिया, तो ये आपको टेम्पटेशन नहीं होगा अगर आपके पास सैलेड पड़ा रहेगा।
तो इस तरह से सैलेड आप ये बनाकर खा सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स आप चाहें तो इसमें सब्जियां भी ऐड कर सकते हैं, अपनी पसंद की कोई भी सब्जियां डाल लीजिए। तो देखिए ये है बेसिक सैलेड, तो ये तो आप इजीली घर में बना सकते हैं क्योंकि प्याज टमाटर सभी के पास होता है। अगर आपके पास कुछ सब्जियां हैं जैसे कि शिमला मिर्च है, गाजर है, तो वो भी आप इस तरह से डाल सकते हैं, तो इससे इसका न्यूट्रिशन और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो इसको भी आपको इस तरह से मिक्स कर लेना है। तो ग्रेटेड फॉर्म में मैंने कैरेट डाली है, तो इसको मिक्स करने के बाद में नमक नींबू आपको जो कम लगे तो आप थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। उसके बाद में आप इसको खाइए, नाश्ते में खा सकते हैं, आप इसको लंच में, डिनर में कभी भी खाइए। तो देखिए इस तरह से भी सैलेड आप बना सकते हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं है हमारे घर में सब्जियां पड़ी हों, इसलिए मैंने सब्जियां बाद में आपको काट कर ऊपर से दिखाई हैं। तो सब्जियां अगर आपके पास हैं तो आप इस तरह से डाल सकते हैं। और ये देखिए सैलेड हमारा बनकर बिल्कुल तैयार है। स्प्राउट्स का बहुत ही हेल्दी सैलेड, इसको आप ज़रूर इंक्लूड करके देखिए अपनी डाइट में, आपका फैट, आपका वेट ज़रूर कम होगा, डेफिनेटली कम होगा। तो आप बनाकर देखिए, खाकर देखिए और मेरी रेसिपी को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you so much for watching. See you again with new recipe. Bye bye.